नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24. मैं हूं आपके साथ श्वेता सिंह। मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंद्र रावत ने थाना डालनवाला में उत्तराखंड के प्रथम बाल मित्र पुलिस थाने का शुभारंभ किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने बच्चों की सुरक्षा के लिए एक करोड़ रुपए राहत कोष की घोषणा की। मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंद्र रावत ने कहा कि उत्तराखंड में बाल मित्र थाने के रूप में उत्तराखंड में एक नई शुरुआत की गई है। ये पुलिस का एक महत्वपूर्ण सुधारात्मक कदम होगा। उन्होंने कहा कि बच्चों को जिस माहौल में ढालना चाहिए वे उस माहौल में ढल जाते हैं, इसलिए बच्चों को बेहतर माहौल मिलना जरूरी है। बाल मित्र पुलिस थाने से लोगों को ये लगे कि बच्चों के संरक्षक आ रहे हैं, जो बच्चों को अनजाने में अपनी दिशा से भटक जाते हैं। इन थानों में इसको सही दिशा देने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार के द्वारा निराश्रित बच्चों के लिए सरकारी सेवाओं में पाँच प्रतिशत तथा दिव्यांगजनों के लिए भी चार प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई है। उत्तराखंड बाल संरक्षण अधिकार आयोग अध्यक्ष श्रीमती उषा नेगी ने कहा कि पुलिस के सहयोग से प्रदेश के सभी तेरह जिलों में बाल मित्र पुलिस थाने खोले जाएंगे। उन्होंने कहा कि इसके लिए पुलिस विभाग को तेरह लाख रुपए इसके लिए दिए जाएंगे। पुलिस महानिदेशक श्री अशोक कुमार ने कहा कि बाल मित्र पुलिस थाना प्रदेश में नई मुहिम शुरू की गई है। हमारा प्रयास है हर थाने को महिला एवं चाइल्ड फ्रेंडली बनाया जाए। इससे थाने के नाम से बच्चों के मन में जो भय रहता है वो दूर रहेगा। उन्होंने कहा कि राज्य में ऑपरेशन मुक्ति के तहत लगभग 2200 बच्चे चिन्हित किए गए। इनको सड़कों से भीख मांगने के प्रचलन से बाहर निकाला गया। इस अभियान के तहत भिक्षा नहीं शिक्षा दो की मुहिम चलाई गई। आज इनमें से अधिकांश बच्चे स्कूलों में पढ़ाई कर रहे हैं। इस अवसर पर मेयर श्री सुनील उनियाल गामा, विधायक श्री खजान दास, महिला आयोग श्री अध्यक्ष श्रीमती विजया बड़थ्वाल, सचिव Shri Vinod Raturi, Shri S C Semwal, DIG Garhwal Shrimati Neeru Garg, जिलाधिकारी Dehradun Shri Ashish Srivastava, SSP Dehradun doctor Y S Rawat आदि उपस्थित थे। Prime News 24 के लिए उत्तराखंड ब्यूरो की रिपोर्ट।